नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों I hope आप लोग सब सही होंगे। दोस्तों, आज जैसे कि फैसला आने वाला था EWS जो आरक्षण था 10 परसेंट आरक्षण जो दिया गया था इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को, जिनकी आय जो है सालाना आय परिवार की आठ लाख से कम है, इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका डाली गई थी, जिस पे आज सुनवाई होने के बाद आज सुप्रीम कोर्ट को फैसला देना था। अगर आप इसको न्यूज़ पे जाके देखेंगे गूगल पे, तो वहाँ पे भी आपको बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स पे इसकी डिटेल्स वगैरह आपको मिल जाएंगी। मैं आपको इसमें मोटा-मोटा बता देता हूँ कि कोर्ट का फैसला क्या आया है। दोस्तों, आपको बताना चाहूँ कि पाँच जजों की बेंच इस पे फैसला दे रही थी, जो लोकसभा ने 2019 में एक सौ तीनवां संविधान में संशोधन किया था, जिसमें कि दस परसेंट आरक्षण दिया गया था। पचास परसेंट जो टोटल आरक्षण है उसके बाद आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि पांच जजों की बेंच थी, जिसमें कि chief justice U U Lalit थे, जस्टिस दिनेश महेश्वरी थे। उन्होंने कहा कि जो कोटा है वो बेसिक स्ट्रक्चर को मतलब प्रभावित नहीं करता है, तो इसको मतलब लागू किया जा सकता है। इसमें तीन जो जज थे इसके पक्ष में थे और दो अगेंस्ट में थे। ध्यान देने वाली और आश्चर्यचकित करने वाली बात यह है कि जो यू यू ललित हैं, जो अभी चीफ जस्टिस हैं हमारे देश के सुप्रीम कोर्ट के, वो इसके अगेंस्ट में थे। तो जो दो लोग जिसके जो इसके विरोध में थे, उनमें से चीफ जस्टिस भी उनमें से एक हैं। आपको बताना चाहूँगा कि इसको बरकरार रखा है और आगे आने वाले समय में आप देखेंगे कि राज्य सरकारें भी इस कोटा को लागू करेंगी, उनको करना पड़ेगा, क्योंकि अब इसकी संवैधानिक जो संवैधानिक रूप से भी अब ये लीगल हो गया है, क्योंकि इसको अब सुप्रीम कोर्ट ने भी सही माना है। आपको बताना चाहूँगा कि चीफ जस्टिस यू ललित और जस्टिस भट्ट भट्ट जो थे वो इसके खिलाफ थे, जैसे कि मैंने आपको बताया। और इसमें जो जस्टिस बेला एम त्रिवेदी जो थी, उन्होंने जजमेंट में कहा कि ये जो EWS quota general category के लिए वैलिड है और कॉन्स्टिट्यूशनल है। तो ये आप देख पाएंगे। और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि अभी जैसे 10 परसेंट है तो इसको बढ़ा के 15 परसेंट या 20 परसेंट भी आने वाले समय में किया जा सकता है, क्योंकि मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो जो रिजर्वेशन है ये मुख्य रूप से जो गरीब तबके के लोग हैं उनको अवश्य ही मिलना चाहिए। जो अभी चल रहा है उसके बारे में तो सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगी ये सही है गलत है, लेकिन मेरा मानना है कि जो गरीब लोग हैं, जो कि जिनके पास सुविधाओं का अभाव है, जो नहीं शिक्षा अच्छे से ले पाते हैं, उनको ये रिजर्वेशन मिलना ही चाहिए। और ये काफ़ी अच्छा है। दोस्तों, इसके बारे में आपकी क्या राय है, इसके बारे में आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और कुछ पूछना है इसके बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझसे पूछ सकते हैं, मैं इसके बारे में ज़रूर ज़रूर जवाब दूँगा। धन्यवाद दोस्तों।